भाविवार बेनों, कैंसर जैसी गंबीर बिमारियां एक परिवार के रुप में और एक समाज के रुप में हमें भावनात्पक रुप से और आर्थिक रुप से कमजोर करती हैं इसलिए बिते साथ आठ साल से देश में स्वास्त को लेकर बहुत बड़े और व्यापक रुप से काम किया जा रहा है हमारी सरकार ने साथ विशनों पर यह एक कहते हैं स्वास्त के सब तरुशियों पर फोकस किया है पहली कोशिज यह है कि बिमारी की नौबती नहीं आए इसलिए प्रिवेंटिव हेल्थ केर पर हमारी सरकार ने बहुत जोड़ दिया है यह योग, फिटनेस, स्वच्छता, ऐसे कई कारकम इसके लिए चल रहे है दूसरा, अगर बिमारी हो गई, तो शुरुवात में ही पता चल जाए इसके लिए देशभन में नए ट्रेस्टिंग सेंटर बनाए जा रहे है तीसरा फोकस यह है, कि लोगों को घर के पास ही प्रात्विक उपचार की बहतर सुविदा हो इसके लिए प्राइमरी हिल्सेंटरों को पूरे देश में वैलनेस सेंटर के रूपे एक नई ताकत के साथ उसका एक नेटवर्क आगे बढ़ाया जा रहा है चोथा प्रयास एह है, कि गरीब को अच्छे से अच्छे स्पताल में मुप्त इलाज मिले इसके लिए आईश्मान भारत जैसी योजनाओं के तहट पांच लाख रुपिये तक का मुप्त इलाज आज भारत सरकार के तरप से दिया जा रहा है हमारा पांचवा फोकस इस बात पर है, कि अच्छे इलाज के लिए बड़े बड़े शहरोपन निर्भरता कम से कम हो इसके लिए हेल्थ इंफ्रास्टेक्टर पर हमारी सरकार अभूत पुर्वन निवेश कर रही है हमने देखा है कि आजादी के बात से ही जितने भी अच्छे अस्पताल बने वो बड़े शहरों में बने थोड़ी सी भी तबियत भिगड़े तो बड़े शहर भागो यही होता रहा है लेकिन 2014 के बात हमारी सरकार इस्तिती को बदलने में जुटी हुई है साल 2014 से पहले देश में सिर्फ साथ एम से इस में से भी एक दिल्ली वालों को छोड़ दे तो कहीं MBBS की पढ़ाई नहीं होती थी कहीं OPD नहीं लगती थी कुछ अधूरे बने पड़े थे हमने इन सभी को सुधारा और देश में सोला नए एम्स गोशित किये एम्स गोहाटी भी नहीं मैंसे एक है हमारी सरकार देश के हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज जुरूर हो इस लक्ष पर काम कर रही है 2014 से पहले देश में 337 मेडिकल कॉलेज थी अब इनकी संग्या बढ़कर करीब करीब 600 तर 600 तक पहुंच रही है साथ को हमारी सरकार का छट्था फोकस इस बात पर भी है कि डॉक्टरों की संख्या को जादा से जादा बढ़ाया जाए बीते साथ साल में MBBS और PG के लिए 70,000 से जादा नई सीटे जुड़ी है 70,000 हमारी सरकार ने 5 लाग से जादा आयूस जॉक्टर्स को भी ऐलोपेथिक डॉक्टरों के बराबर माना है इससे भारप में डॉक्टर और मरीजों के बीच रेशियो में भी सुधार हुआ है हाली में सरकार ने एक और बड़ा फैसला लिया है सरकार ने तै कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों में 50 प्रतिस्द सीटों पर उतनी ही फी ली जाएगी जितनी किसी सरकारी मेडिकल कॉलेज में ली जाती है इसका फाइदा हजारों नवजवानों को मिल रहा है देश को आधाती के बाद जितने डॉक्टर मिले हमारी सरकार के प्रैयासों से अब उससे भी जादा डॉक्टर अगले दस वर्थ में मिलने जा रहे हैं साथियो हमारी सरकार का सात्वा फोकस स्वास्त सेवाओं के डिजिटाइजेशन का है सरकार की कोशिज है कि इलाज के लंबी लंबी लाइनों से मुक्ति हो इलाज के नाम पर होने वाली दिक्कतों से मुक्ति मिले इसके लिए एक के बाद एक योजना ए लागू की गई है कोशिज यह है कि केंदर सरकार की योजनाओं का लाब पूरे देश के नागरिकों को देश में कहीं भी मिल सके इसके लिए कोई बंदिश नहीं होनी चाहिए यही बन नेशन वर्ड हेल्ड की भावना है इसी ने सो साल की सबसे बड़ी महामारी में भी देश को संबल दिया चुनोती से निपटने की ताकत दी